जोधपुर में चल रहे कोऑपरेटिव चुनाव में वर्चस्व की लड़ाई को लेकर दो नेताओं के समर्थक आपस भिड़ गए। ये दोनों नेता हैं ओसियां विधायक divya maderna और पाली के पूर्व सांसद बद्रीराम जाखड़। आरोप है कि जाखड़ के पीए नारायण राम ने दिव्या की गाड़ी पर डंडे से हमला बोला। इसके बाद समर्थकों ने भी पथराव कर दिया। इस घटना में दिव्या बाल बाल बची। इस दौरान पुलिस को दोनों नेताओं के समर्थकों को खदेड़ना पड़ा। घटना जोधपुर के भोपालगढ़ में मंगलवार दोपहर करीब डेढ़ बजे की है। पूर्व सांसद बद्रीराम जाखड़ के समर्थकों का आरोप था कि ओसियां विधायक divya maderna अध्यक्ष प्रत्याशी मनीष खदाव को परिवार से मिलने नहीं दे रही थी। इसी बात को लेकर दोनों गुट आमने सामने हो गए। divya maderna ने बताया कि मैं अपने कैंडिडेट को लेकर जा रही थी, तभी जाखड़ के समर्थकों ने हमला कर दिया। जाखड़ ने जान से मारने की धमकी दी। इसकी जानकारी जोधपुर ग्रामीण एसपी को दे दी गई है। भोपालगढ़ थाना अधिकारी ने बताया कि मंगलवार को भोपालगढ़ को कोऑपरेटिव मार्किंग सोसाइटी के चुनाव थे। इन चुनाव में divya maderna गुट के दो कैंडिडेट रामजीवन चोटिया और मनीष खदाव मैदान में थे। पूर्व सांसद बद्रीराम जाखड़ के गुट से राम भरोसे जलवाड़ियां मैदान में हैं। मंगलवार दोपहर को मनीष खदाव के नाम वापसी को लेकर divya maderna भोपालगढ़ पहुंची थी। अस्पताल रोड स्थित तेजा हॉस्टल के पास बद्री गुट के लोग यहां छिपे बैठे थे। आरोप है कि इसी दौरान एक साथ पत्थरबाजी शुरू कर दी। अचानक हुई पत्थरबाजी से हड़कंप मच गया। इस दौरान उनकी गाड़ी पर अचानक शुरू हुए पथराव से पुलिस भी हरकत में आ गई और वहां से लोगों को खदेड़ना शुरू कर दिया। पथराव होते देख divya maderna के ड्राइवर ने गाड़ी मोड़ दी और पुलिस जाब्ता की तरफ भागने लगे। यहां भी पूर्व सांसद के समर्थक गाड़ी का पीछा कर पथराव कर रहे थे। भोपालगढ़ थाना अधिकारी गिरधारी लाल ने बताया कि दिव्या की गाड़ी पर पूर्व सांसद बद्रीराम जाखड़ के पीए नारायण राम ने लाठी से हमला कर पीछे के कांच तोड़ दिए। बद्रीराम जाखड़ ने कहा, हमला कौन कर सकता है यह सब जानते हैं। नारायण राम पीए को तो divya maderna के लोगों ने मारा है। मनीष खदाव को बंदी बनाकर रखा था और दिव्या व उसके परिवार वाले उससे मिलना चाहते थे। बैरिकेड्स पर जब परिवार ने मनीष से मिलना चाहा तो उन्हें रोक दिया गया। इस पर दिव्या ने मिलाने से इनकार कर दिया, कहा कि यहाँ मेरी मर्जी चलेगी। इस बात पर ये लोग आपस में उलझ गए और मेरे पीए को मारा। उन्होंने पुलिस पर भी सवाल उठाते हुए कहा कि पुलिस भी दिव्या से मिली हुई है। खोड़ापा एसएचओ नेमाराम ने भी मारपीट की है। भोपालगढ़ में होने वाले कोऑपरेटिव सोसाइटी के चुनाव में हमेशा मदेरना परिवार का वर्चस्व रहा है। इस परिवार के लोग आज भी सोसाइटी से चुनाव लड़ते हैं। यही कारण है कि दिव्या भी इस चुनाव में सक्रिय नजर आई। चुनाव में अध्यक्ष पद के लिए मदेरना गुट से रामजीवन चोटिया और मनीष खदाव का, जबकि जाखड़ के गुट से राम भरोसे जलवाड़िया को नामांकन भरवाया गया था। बताया जा रहा है कि मनीष खदाव के जब नाम वापसी को लेकर चर्चा हुई तो जाखड़ गुट ने खदाव के परिवार नाम वापस न लेने के लिए मना किया। इधर दिव्या नाम वापसी को लेकर मनीष के पास पहुंची। आरोप था कि दिव्या मनीष को परिवार से मिलने नहीं दे रही हैं। इस चुनाव में मनीष खदाव का नाम वापस लेने के बाद रामजीवन चोटिया और राम भरोसे जलवाड़िया के बीच सीधी टक्कर थी। चुनाव में दो वोट खारिज हो गए थे। इनमें पांच वोट रामजीवन चोटिया और चार वोट राम भरोसे को मिले। एक वोट से मदेरना गुट के अध्यक्ष चोटिया की जीत हुई। उपाध्यक्ष राम प्रसाद बबलू पारसिया चुने गए थे।